बॉलिवुट के दबंग सल्मान खान सहब को एक गैंग्स्टर ने हाल ही मैं जान से मारने की दम की दी थी और अब रेस 3 के सेट पर पहुँचा एक आदमी गन लेकर शूटिंग को रोकना पड़ा पहुँची है पुलिस क्या है मामला बताते हैं आपको नमशकार आदा मैं हूँ अभिशेक स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पर बात चल रही है बॉलिवुट के दबंग सल्मान खान सहाब की बाकी दिनों की तरह 9 जनवरी को अपने फिल्म रेस 3 की शूटिंग कर रहे थे तब ही वहाँ पर एक शक्स अपने हाथों में हतियार लेकर पहुँच गया जिसकी चलते सेट पर हड़कम मच गया जी हाँ रेस 3 के सेट पर हड़कम मच गया और इस बात की सूचना मिलते ही पुलिस सेट पर पहुँची उन्हें लगा कि सल्मान को जान से मारने के धमकी मिल ही रखी है इसलिए सल्मान की जान को खत्रा है तो उन्होंने फिल्म की शूटिंग रुकवा दिया और सल्मान को वहाँ से सुरक्षित उनके घर पहुँचाया रसल सल्मान खान साहब मुंबई के फिल्म सेटी में अपने फिल्म रीज 3 की एक गाने की शूटिंग कर रहे थे उनके साथ जैकलीन भी मौजूद थी शूटिंग चली रही थी लेकिन उसी दोरान खबरों के मताबिक एक शक्स पहुँचा अपने हाथों में हतियार लेकर माना जा रहा था कि उसके पास गन है और ये बात जैसे ही टीम को पता चले उन्होंने तुरंद पुलिस को फोन किया और रीज 3 की सेट पर पुलिस को पहुँचना पड़ा सलमान खान और प्रेडियोसर रमिश तौरानी को कहा कि शूट कैंसल करना होगा जितनी जल्दी हो से के सलमान को घर सुरक्षित छोड़ सलमान को जान से मारने की धमकी दी इस गैंक्स्टर ने धमकी देते हुए कहा था कि वो सलमान को जोधपुर में ही मारेंगी लेकिन अब रीज 3 के सेट पर जब एक शक्स हाथों में हतियार लेकर पहुँचा तो इसका कनेक्शन इस धमकी से भी कहीं न कहीं जुडता हुआ बहराल पुलिस इस मामले में जाज कर रही है आगे क्या खबर आती है और क्या निकलता है मामला बताएंगे हम आपको फिलाल इस वीडियो में इतना ही सब्सक्राइब कीजिए हमारे इस यूट्यूब चैनल को वीडियो को कीजिए लाइक एंड शेयर तिल देन टेक केर